तो यह हमने विटमिन सी ऑईल अपना बना कर तायार किया है जिसको हमने एक बॉटल में जो है डाल दिया है और यह हमने किस तरह से बनाया है यह हम आप लोगों के साथ पूरी वीडियो आप लोग एंड तक दीखेगा आप लोगों को अची तरह समझ आ जाएगी यह विटमिन सी ऑईल आप लोगों ने किस तरह से बनाना है जो के हमारी स्किन के लिए बहुत ही जादा बैनिफिशल होता है और बहुत ही इजी बन जाता है बिल्कुल भी इसमें जादा इंग्रीडियों इस्तेमाल नहीं होता है सिर्फ आप लोगों ने इसके लिए आप लोगों को औरिंजिस का चिलका होता है जो पील होता है और हमारे पस ओलिव ओल चाहिए होता है और थर्ड चीज एव्यून के जो कैपसूल होते हैं विटमिन ए के वो जाई होते हैं उनको मिलाने के बाद जो है यह बनके तयार होता है और पूरी वीडियो में आप लोग देख भी लेंगे किस तरह से आपने बनाना है और हजारों के जो आप लोग सीरम्स बाहर मार्कीट से लेते हैं उनसे बहुत बहतर है यह विटमिन सी का ओल जो हमने खुद घर में बना के तयार किया यह उन हजारों सीरम्स से बहुत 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 हैं क्योंकि उसपर अपना बहुत जादा है बहुत बहुत जादा है वाज़ा हैमरा इसके वे बाहुत बहुत जाते हैं आप लोग डिन के पर ज़ारा ही रिसीव होना शिरू हो देरोगा आप लोग definite आप लोग की इसकल्व्यस पर ठराइगी है कि और आप लोग को कंड़ थन लगेगी सिर्फ 15 दिन के उसके अंदर अंदर और जादा आप लोगोंने नहीं लेना जस्ट टू रॉप्स त्री डॉप्स आप लोगोंने अपने पूरे फेस पर अप्लाय कर लेने हैं और यह आप लोगों की इतनी कुएंटिटी जो हमने बनाई है यह कुएंटिटी आप ल लिए तो आप लोग यह वीडियो को एंड तक वाच कीजिएगा तो चलें चलते हैं अपनी जबाद स्टी वीडियो की तरफ खक्लाव के नहींतर हैं है अपनी रामेटी की तरफ सबसे बहले हमने यहा पर और इस तरह एक ग्रेट कर लेंगे तो यहाँ पर जो है और आप प सबस्क्राइब है और यहाँ पर बॉटल के अंदर हमें इसे फिल कर देंगे और यहां पर हमने इसमें औलिव ओयल एड़ कर दिया है और जार को हम क्लोस कर देंगे और जार को बंद करके हमने किसी भी डार्क प्लेस में से रख देना है 3-4 डेस के लिए उसके बाद हम इसे ओपन करेंगे तो इसे तीन से चार दिन अब हो चुके हैं तो आप जो है हमें इस तरह से स्ट्रेन करना है और इसके लिए हमने एक छन्नी ली है और इसमें इस तरह से दाल देंगे और अगर आप लोग चाहें तो इसके लिए स्ट्रेनर प्यूज़ कर सकते हैं और अगर आप लोग चाहें तो इसके लिए मलमल का कपड़ा भी इस्तमाल कर सकते हैं और इस तरह से तो यह यहां पर हमने पूरा स्ट्रेंग करके निकाल लिया है अब हम इसे अपनी बॉटल में आइड कर लेंगे और यहां पर हमने इसे बॉटल में फिल कर लिया है और यहां तक यह बॉटल में फिल हुआ है अब आब यहां हम इसमें एविएउन के कैपसूल को इड करेंगे ये जहें आफियान के कैप्द होते हैं जो कि हैापको आपको इसनी किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे तो यह भाधिक्ट करेंगे देक्ट कैप्सूल जो हैं यह विटमीन ए के हैं को जड़ा सा आप ऊपर से कट कर लेंगे और इसमें जो है से हम एड़ कर देंगे अब जो है हम बॉटल को क्लोज कर देंगे और इस तरह उसको शेक कर लेंगे जिससे जो है विटमिन एस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो इससे जो है इस तरह से हम अच्छी तरह शेक कर लेंगे और यह जो है शेक हो चुका है बहुत अच्छी तरह से और यहां पर हमारा vitamin C oil बन कर तयार हो चुका है which is very beneficial for our skin और यह बाटल हमारे पास थी Dr. Rashil की vitamin C की और इसी में हमने अपना vitamin C का जो oil है वो हमने इसमें एड़ किया है तो आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें हमें दौाओं में याद रखीगा अलाहाफिज